का जो वीडियो है वो how to do transaction entry of purchase voucher in teleprime means teleprime में purchase voucher की transaction entry हम किस तरीके से करते हैं तो students purchase voucher होते क्या है यहाँ पर student मैं आपको एक बात और बता दूँ वीडियो नमबर पार्ट नमबर 5 में सभी vouchers और accounting के gold rules के बारें detail से समझाया गया है तो वो वीडियो आप अबस देखें जिससे आने वाली जो भी आपके vouchers हैं उनमें आप आसानी से entry कर सकें तो student चलिए इस वीडियो में purchase voucher को समझते हैं तो जैसे कि student नाम से ही आप देख रहे हैं कि purchase voucher means जब भी हम किसी से भी कोई भी माल खरीट हैं तो उसके entry purchase voucher में होती है means जैसे कि जो भी हमारे दोस्त भी इस वीडियो देख रहे होंगे जो भी कहीं दोस्त जॉब कर रहे हैं तो purchase voucher बड़ा easy और simple है क्योंकि कोई भी माल जब हम किसी party से किसी company से अगर हम खरीटते हैं तो उसकी जो entry है वो purchase voucher में purchase voucher में करते हैं तो students यह आप समझ गया होगे कि purchase voucher क्या होता है तो चलिए student अब practically देखते हैं कुछ example के थरूप तो यहाँ पर देखिएगा तीन example में आपको समझा रहा हूँ purchase goods from Malotra and company 10,000 on credit मतलब यहाँ पर Malotra and company से 10,000 का माल उधार खरीडा गया है तो देखिए यहाँ पर जैसे कि मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ दो यहाँ पर account आपके प्रवाबित हो रहा है purchase account और Malotra and company तो यहाँ पर purchase account हो हरा nominal account है और Malotra and company हो हरा personal account है इसी तरीके से second question है purchase goods from Sunil and brothers at 20,000 on credit यहाँ 20,000 का आप गोर्स यानि माल purchase किया गया है खरीडा गया है 20,000 का तो यहाँ पर भी दो ही account आपके प्रवाबित हो रहा है purchase account और Sunil and brothers account तो यह purchase account जैसके मैं आपको बता चुका हूँ normal account में जाता है और Sunil and brothers यह आपका personal account है इसी तरीके से question number three है purchase goods from Raj and company, Raj and company से 900 का ओधार माल खरीडा है तो देकि इन तीनों माल खरीडा जाना क्योंको purchase voucher तुम खरीडेंगे simple सी बात है और इसके entry purchase voucher में करेंगे तो यहाँ पर भी दो आपके account जो है वो यहाँ पर देखिए गलत है sorry यहाँ पर में थोड़ा यह राज नहीं है क्योंकि नीचे ABCD लिखा है तो यहाँ पर ABCD sorry क्योंकि यह सभी examples हैं तो किसी company का कोई वैसा नाम नहीं तो यहाँ पर यह एक्जामिक भी समझाया गया तो हम कुछ भी यहाँ पर ले सकते हैं तो यहाँ पर भी आपके दो account प्रवाइट हो रहा है purchase और ABCD and company यहाँ से भी 9nd का उधार जो भूर्स है माल है खरीदा गया है तो purchase account nominal account में जाता है और यह ABCD आपको personal account है तो golden rules के हिसाब से purchase account हो हम debit करेंगे और तो personal account है यहाँ पर Malotra, Sunil और ABCD इसी हम credit करेंगे तो student इसमें एक और important sheet है कि यहाँ पर देखिए Tally में आप laser भी create करेंगे क्योंकि purchase account का laser create करेंगे Malotra & company का laser create करेंगे और Sunil & brothers का laser create करेंगे और यहाँ पर ABCD & company का create करेंगे तो यह site video number 2 वहाँ पर यह दिया गया है समझाया गया है कि only जो भी laser से है वो किस तरीके से laser create करते हैं तो वीडियो आप वो देख सकते हैं और student वो ही नहीं अगर आप Tally account में अच्छा work करना चाहते हैं तो जितने weekly CI computer education channel पर जो भी Tally से related आपके वीडियो अप्लोड किये गए हैं वो बन वाई बन आप सभी देख सकते हैं तभी आप एक अच्छे account बन सकते हैं तो student अब इससे चलिए देखते हैं कि practically Tally account software में कैसे करते हैं इस सभी में Sam software होते हैं Sam work होता आप किसी भी कर सकते हैं लेकिन यहाँ पर हम आपको Tally Prime software समझा रहे हैं तो चलिए Tally Prime software open करते हैं यह आपके सामने Tally Prime software window open है तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले voucher की हम बात करते हैं बाचर पर जाएंगे Then Interpress करेंगे, Interpress करके यहाँ पर देखिए अभी payment voucher की window यहाँ पर open है लेकिन यहाँ पर हम purchase voucher की बारे मिंदे समझना तो यहाँ पर purchase voucher जो sort की होती है एफ-9 एफ-9 प्रेस करेंगे तो यहां पर देखिए, यहां पर यह invoice open हो गया है, लेकिन यहां से हम इसे change कर सकते हैं, यहां से देखिएगा, item invoice, account invoice और यह as voucher, लेकिन अभी हम क्यों कोई simple तरीके से entry करना सीख रहे हैं, तो as voucher हम सीखेंगे, item invoice, account invoice, यह आने वाले next video अप्लोड करें इनके बारें detail में हैं, तो यह देखिए, यहां पर आपको purchase window open है, तो इसमें हम, जो question मैंने आपको समझाएटे, यहां पर आप तीन purchase good from malotra and company 10,000 on credit, तो चलिए इसका transaction कैसे करेंगे, teleprime software में, तो देखिएगा, purchase को यहां पर debit किया गया, malotra and company कहां पर credit किया गया है, तो यहां पर चलिए, mal malotra and company को credit किया गया है, accounts आपर चलिए, और यहां पर देखिए, अगर कोई order आया है, तो यहां पर number डालनेंगे, नहीं तो हम यहां पर कोई भी number ले सकते हैं, और date जो भी है, वो डालनेंगे यहां पर, और आगे हां पर जैसे की malotra, तो देखिए हां पर laser, तो देखिए हा यहां पर हम इसे accept करेंगे, और यह 10,000 है साइट, तो यहां पर चेक कर लेते हैं, 10,000 तो यहां पर 10,000 इंटरप्रेस करेंगे, new reference लेंगे, और यहां पर चलते हुए, और यह देखिए, आपका purchase account, select करेंगे, और यहां पर name of item, यह अभी हम skip करेंगे इसे, यहां पर narration weighing course purchase from Malotra and company, तो यह हमारा narration हो गया, then accept करेंगे, तो यह हमारी एक entry complete हो गई है, purchase goods from Sunil and brothers at 20,000 और on credit, तो student यहां पर भी 20,000 रुपई का उधार माल खरीदा है, सुनील and brothers है, तो चलिए इसका transaction करते हैं, practically रेखते हैं, तो सुनील and brothers 20,000 इसे हम credit करेंगे, कि यहां पर हम कोई भी supplier invoice number डाल लेंगे, then interface करेंगे, और यहां पर हम ले लेंगे, सुनील and brothers, then interface करेंगे, और next यहां पर 20,000 new reference ले लेंगे, और यहां पर purchase account सेलेक्ट करेंगे, और यह goods purchase कब करेंगे, यह next वीडियो में आपको detail से समझाएंगे, और यहां पर purchase account यह skip करेंगे, और next यहां पर narration लिख देंगे, being goods purchased from सुनील and brothers, then interface करेंगे, तो यह हमारी second transaction entry थी किस तरीकेश करते हैं, next जो हमारी third transaction है, वो है purchase goods from ABCD private, ABCD and company, 900 रुपए का उधार माल खरीदा है, तो यहां पर ABCD and company को credit करेंगे, तो चलिए, यहां पर हम कोई भी invoice number डाल देते हैं, supplied invoice number, यहां पर date भी आप चाहें तो change कर सकते हैं, F2 करके date को हम change कर सकते हैं, यहां पर हम, यहां पर ABCD and company यहां पर select करेंगे, और then interface करेंगे, इसे skip कर देंगे, इसके बाद यहां पर एक बाद check 900 जो माल खरीदा वो 900 का है, then interface करेंगे और इसे next करते हूँ, interface करते हूँ, हम पर purchase account select करेंगे, इसे skip करेंगे और यहां पर narration फिट डाल देंगे, ABCD and company और इसे control A से या इंटर दवाते हूँ, इसे accept करा लेंगे, तो students यह आपकी तेनों entry complete हो गए है, यह purchase goes from Malotra and company, purchase goes from Sunil and brothers, purchase goes from ABCD and company, तो students इस तरीके से यह जो तीन example लिये गए थे, तो इन तीनों example को कैसे practically करते हैं, वो आपने step by step देखा, इसके बाद student जो transaction अभी हमने tally frame में किये हुए हैं, तो tally में वो हम कहां पर display मतलब कहां देखेंगे और यह दा preview देखना चाहें कि preview किस तरीकेस देखेगा, यह print निकालना चाहा, print कैसे देखेगा, तो चलिए practically उसे tally frame software समझते हैं, तो यहां से back करेंगे, डे book पर आएंगे और यहां पर डे book पर आ करके तो देखेगा यहां पर यह तीनों entry हैं, तो चलिए यहां किसी एक पर select करके then enter press करते हैं और जैसे interface करेंगे तो alt-p press करेंगे, alt-p, इसके बाद यहां पर ctrl-p press करेंगे, यहां किलिक करेंगे, यहां से print निकालना है, तो यहां पर किलिक करेंगे, preview देखना तो यहां पर किलिक करेंगे और यहां से zoom करेंगे, पर किस तरीके से हम देखेंगे इसे यहां से बैक करते हैं तो इस तरीके से इसे हम देख सकते हैं यहां से एक बार फिर बैक कर देंगे और इस तरीके से हम प्रिंट भी निकाल सकते हैं प्रिवू देख सकते हैं तो students ये वीडियो आपको कैसा लगा, उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा, तो students इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों को सेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें, मिलते हैं next वीडियो में, धन्यवाद,